Hello friends, welcome to SEEKHSHA। कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं सभी लोग अच्छे होंगे। तो friends, MCQs on general science discuss कर रहे हैं UPSC, EPFO, ao/eo के लिए। आप ऑलरेडी जानते हैं, ऑलरेडी सिक्स लेक्चर्स देख चुके हैं, काफ़ी सारे क्वेश्चंस कर चुके हैं ऑलरेडी, ठीक है। तो this will be the lecture seven, okay. और पिछले लेक्चर में हमने CDS जो 2021 में आपका एग्जाम कंडक्ट हुआ था उसके General Science के क्वेश्चंस किए थे, तो उन्हीं को आज, अ, कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। पांच क्वेश्चंस और देखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। देखो ये पास्ट ईयर के क्वेश्चंस करते करते आप रियलाइज़ करोगे ऑलमोस्ट आपकी सारी science कवर हो जाएगी। और अब क्योंकि एग्जाम भी पोस्टपोन हो गया है तो अपने पास सफिशिएंट टाइम बचता है, आराम से अपन कवर कर लेंगे सारा, ठीक है ना। चलिए तो MCQs on general science करेंगे। पहला क्वेश्चन, प्रोसेस वही रहेगा, क्वेश्चन आपके सामने आएगा, क्वेश्चन को आपने देखना है एंड then finally आपने आंसर करना है, ठीक है। और, अ, जो बच्चे कमेंट में पूछ रहे थे पेड कोर्सेज के लिए, जो पेड कोर्स है वो आपका Non Video MCQ Course है, ठीक है। एक बात आपने ये भी ध्यान रखनी है, अभी के लिए ये नॉन वीडियो है, हो सकता है कि इसको वीडियो में कन्वर्ट कर दिया जाए, पर कोई कमिटमेंट नहीं है अभी। तो नॉन वीडियो है फिलहाल के लिए, और इसका जो लिंक है कोर्सेज का आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वीडियो के, ठीक है। तो अगर आप परचेज करना चाहते हैं वहां से परचेज कर सकते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन देखेंगे। पहला सिंपल सा क्वेश्चन है, which one of the following metals has both malleability and ductility properties, ठीक है। ये दो प्रॉपर्टीज होती हैं जो मेटल्स में होती हैं, तो आपको पहले तो ये भी पता होना चाहिए कि मेलेबिलिटी और डक्टिलिटी का क्या मतलब होता है, तभी आप इस क्वेश्चन को आंसर कर सकते हो। अगर मतलब ही नहीं पता होगा अपने को, मीनिंग ही नहीं पता होगा, सवाल देखो किसी भी एग्जाम में आप कोई भी एग्जाम दे रहे हो, आप एसएससी, यूपीएससी, स्टेट सर्विस, कोई भी पेपर दे रहे हो, बैंक का पेपर, कोई भी पेपर दे रहे हो, सबसे बड़ा चैलेंज क्या होता है क्वेश्चन में, क्वेश्चन को समझना। और जिसने क्वेश्चन समझ लिया उसने आधा सोल्यूशन उसका निकाल लिया, ठीक है। जिसको क्वेश्चन ही नहीं समझ आया वो उसका आंसर नहीं कर सकता। तो मेलेबिलिटी और डक्टिलिटी अपने को पता होना चाहिए, ठीक है। अब ये देखो CDS में यूपीएससी ने क्या किया, यहाँ पर आपको एग्जैक्टली मेटल्स के नाम नहीं दिए, उनके एलिमेंट्स के नाम दिए हैं, ठीक है। उनके एलिमेंट्स के नाम दिए हैं आपको। जो प्रॉपर, अ, नेम है, जैसे आपका Na है, अब वो सोडियम हो गया, तो उन्होंने पूरा नाम ना लेके सिर्फ Na लिख दिया। अब किसी बच्चे को वैसे क्या पता याद भी हो, इसका आंसर आता भी हो, लेकिन क्योंकि यहाँ पर सिर्फ एलिमेंट नेम्स गिवन है, जो, अ, साइंटिफिक नेम्स हैं वो गिवन है, तो कई बार कंफ्यूजन हो सकती है, वहां पर अराइज हो सकती है, ठीक है। तो आंसर इस केस में क्या होगा, आंसर इस केस में होगा आपका ऑप्शन बी ए यू, ठीक है। तो सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए Na is for sodium, AU is your for gold, Ca is cerium and Hg is mercury, ठीक है। अब आपको पता होना चाहिए कि मेलेबिलिटी क्या होता है और डक्टिलिटी क्या होता है, उसके बाद ही आप आंसर इसका कर सकते हो। तो किसी भी मेटल की जो एबिलिटी होती है कि आप उसको शीट्स में जो है फॉर्म कर सकते हो, उसको श-, शीट के स्ट्रक्चर में बीट कर सकते हो, तो वो मेलेबिलिटी होता है।
और किसी भी मेटल की जो एबिलिटी होती है to be drawn into wires, wire की फॉर्म में अगर आप उसको ड्रॉ कर सकते हो तो वो डक्टिलिटी होता है, ठीक है। तो पीछे जो आपके ऑप्शंस गिवन थे, तो सबसे ज्यादा मेलेबल और डक्टाइल मेटल्स जो है वो कौन से होते हैं, गोल्ड और सिल्वर। तो सिल्वर तो अपना ऑप्शन में ही नहीं था, गोल्ड अपना ऑप्शन में था, ठीक है। अब किसी ने एनसीईआरटी में ये वाली थ्योरी पढ़ी है, ये एनसीईआरटी से डायरेक्टली अगर हमने थ्योरी उठाई है तो एनसीईआरटी में गोल्ड सिल्वर ऐसे मेंशन्ड है, A U H G N A C E नहीं मेंशन्ड होता। और कई बार क्या होता है, जो नॉन साइंस बैकग्राउंड के बच्चे हैं उनको पता भी नहीं होता कि इसमें कोई बड़ी बात नहीं है कि अगर आपको गोल्ड का एलिमेंट नेम नहीं पता, ठीक है, क्योंकि अगर आप नॉन साइंस बैकग्राउंड से हो तो हो सकता है नहीं पता। तो इसी वजह से कई बार इस तरह की कंफ्यूजन जो है वो आ जाती है। तो एग्जामिनर जो है कई बार इस तरह के क्वेश्चंस डाल देता है, तो थोड़ा सा आइडिया अपने को होना चाहिए, ठीक है। तो आंसर यहाँ पर गोल्ड हो जाएगा। अच्छा, ऐसे ही मेरे दिमाग में एक और क्वेश्चन आ गया, हिस्ट्री से रिलेटेड क्वेश्चन था, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट से रिलेटेड, ठीक है। सीडीएस के ही पेपर में क्वेश्चन पूछा गया था, एग्जैक्टली मुझको ईयर याद नहीं है। तो क्वेश्चन उन्होंने क्या पूछा, which of the following was related to the freedom struggle of India, इस तरह से क्वेश्चन था। नीचे चार ऑप्शन गिवन थे, उनमें से एक ऑप्शन था NaCl, ठीक है, और ऐसे ही चार तीन ऑप्शंस और थे, ठीक है, कंपाउंड्स के नाम थे। तो अब बच्चे कंफ्यूज, यार ये कैसा सवाल आ गया, ये कहाँ से साइंस घुसा दिया। तो अगर आपको याद हो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में क्या हुआ था, महात्मा गांधी ने सॉल्ट सत्याग्रह किया था, नमक कानून तोड़ा था, ठीक है। तो सॉल्ट का अगर हम कॉमन नेम, कॉमन सॉल्ट का अगर हम फॉर्मूला देखते हैं तो क्या होता है, वो NaCl होता है, ओके। तो इसीलिए आंसर था NaCl। तो इस तरह से एग्जामिनर कई बार आपकी कॉमन सेंस और किस तरह से आप अपनी प्रेजेंस ऑफ माइंड यूज करते हो वो बहुत चेक करता है, स्पेशली यूपीएससी। सिर्फ रटने वाले बच्चों का वहां पर इसीलिए काम नहीं चल पाता, ठीक है। चलिए सेकंड क्वेश्चन देखेंगे, सिंपल क्वेश्चन है, एनसीईआरटी जिसने पढ़ी है आराम से इसका आंसर कर सकता है। Sleeping sickness is caused by, 2021 में बड़ा आसान सा सवाल पूछा हुआ है, इससे आसान सवाल नहीं हो सकता साइंस का। तो ट्राइपेनोसोमा, लेशमेनिया, प्लास्मोडियम या फिर पैरामीशियम, इनमें से क्या है जो आपका स्लीपिंग सिकनेस कॉज करता है, ठीक है। फैक्चुअल क्वेश्चन है, या तो आता है या नहीं आता, तुक्केबाजी नहीं चलेगी इसमें। आंसर हो जाएगा आपका option A, trypanosoma. Okay, so trypanosoma ये एक प्रोटोजोअन ऑर्गेनिज्म है, ये भी पता होना चाहिए। देखो स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन भी वो फॉर्म कर सकता है कि स्लीपिंग सिकनेस जो है वो किसकी वजह से होता है, ठीक है। फिर नीचे लिख देगा कि ट्राइपेनोसोमा, ट्राइपेनोसोमा जो है वो एक बैक्टीरिया है, एक वायरस है या एक प्रोटोजोअन ऑर्गेनिज्म है, तो आपको पता होना चाहिए कि it is a protozoan organism. Okay, तो बेसिकली ये एक ट्रॉपिकल डिजीज है, ठीक है, और फेटल प्रूव कर सकता है अगर प्रॉपर ट्रीटमेंट ना हो। और ये जो है एक फ्लाई जिसको सेटसे फ्लाई भी कहा जाता है, उसके बाइट करने से होता है। और बेसिकली ये अफ्रीकन कॉन्टिनेंट का डिजीज है, एक अफ्रीका में ज़्यादातर लोगों को होता है, ठीक है, जो रूरल पार्ट्स ऑफ अफ्रीका में रह रहे हैं तो वो ज़्यादा रिस्क पे हैं इस डिजीज के। ओके, सो डायरेक्ट क्वेश्चन था, सीधा सा क्वेश्चन था, अगर इस तरह का क्वेश्चन दोबारा आता है तो आप इजीली सॉल्व कर लोगे। थर्ड क्वेश्चन देखो, which one among the following is a free living animal. ये भी सीडीएस 2021 के में सवाल पूछा गया है, इनमें से कौन सा फ्री लिविंग एनिमल है? Liver fluke, विचेरिया, प्लास्मोडियम या फिर प्लानेरिया। वंस अगेन सिंपल सा सवाल है, डायरेक्टली गिवन है एनसीईआरटी के अंदर, इधर उधर भागने की जरूरत नहीं पड़ती है अपने को, ठीक है। फैक्चुअल, देखो General Science के ज्यादातर जो क्वेश्चन होंगे वो फैक्चुअल होंगे, तुक्केबाजी चलेगी नहीं उनमें, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी प्लानेरिया। ओके, अब आप सब जानते हैं हम किंगडम्स पढ़ते हैं, प्लांट किंगडम और एनिमल किंगडम। प्लांट किंगडम में फिर, अ, पर्टिकुलर हम डिविजन्स करते हैं और एनिमल किंगडम में पर्टिकुलर डिविजन्स जो है वो करते हैं। वैसे ही आपके एनिमल किंगडम में एक ग्रुप ऑफ एनिमल्स और एक ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिजम्स या फिर एक ग्रुप ऑफ स्पीशीज आता है जिसको हम क्या बोलते हैं, प्लेटहेलमिन्थेस। ओके, प्रोनाउंसिएशन, अ, आप इसकी चेक कर लेना, ठीक है, मैं कई बार कंफ्यूज हो जाता हूँ इसकी प्रोनाउंसिएशन में। Okay, so symmetrical, bilaterally symmetrical body होती है, यानी कि जो ये ऑर्गेनिजम्स होते हैं इनके लेफ्ट और राइट हाफ्स जो होते हैं वो सेम डिजाइन के होते हैं, ठीक है। थ्री लेयर्स ऑफ सेल होते हैं यहाँ पर जो टिश्यूज में डिफरेंशिएशन करते हैं, तभी इन ऑर्गेनिजम्स को, इन एनिमल्स को ट्राइप्लोब्लास्टिक भी कहा जाता है, ये भी आपने याद में रखना है, ठीक है। This allows outside and inside body linings as well as some organs to be made. There is thus some degree of tissue formation. इन ऑर्गेनिजम्स में कुछ ना कुछ टिश्यू फॉर्मेशन जो है आपको देखने को मिलेगी। कोई ट्रू इंटरनल बॉडी कैविटी या कॉलम नहीं होता जैसे बाकी के हायर लेवल ऑर्गेनिजम्स के अंदर होता है, ठीक है। बॉडी जो है वो फ्लैटेंड होती है, यानी कि टॉप से बॉटम तक बॉडी कंप्लीटली फ्लैट होती है, जिसकी वजह से इनको फ्लैट वॉर्म्स भी कहा जाता है। ये या तो फ्री लिविंग फॉर्म में मिलेंगे या पैरासिटिक फॉर्म में मिलेंगे। पैरासिटिक आप सब जानते हैं, पैरासिटिक वो होते हैं जो दूसरे लिविंग ऑर्गेनिजम्स के हेल्प से सर्वाइव करते हैं, उनकी बॉडी के ऊपर सर्वाइव करते हैं, ठीक है। फ्री लिविंग के एग्जाम्पल्स हैं आपके प्लानेरियंस और पैरासिटिक के एग्जाम्पल हैं आपके लिवर फ्लूक्स। अगर अब मैं पीछे जाऊं दोबारा क्वेश्चन के ऊपर, तो 2021 के सीडीएस में ये पूछ लिया which one of the following is a free living animal. तो फ्री लिविंग की जगह अगर मैं इसको पैरासिटिक कर देता तो आंसर ऑटोमेटिकली जो है लिवर फ्लूक हो जाता, ठीक है। तो इस तरह से क्वेश्चन आपने समझना है कि एग्जामिनर किस तरह से आपके साथ गेम खेल सकता है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। Which one of the following is naturally occurring as naturally occurring acid is found in abundance in tomato? Tomato में आपको कौन सा एसिड जो है वो, अ, अबेंडेंस में मिलता है और वो नेचुरली अकर करता है? Option A acetic acid, option B citric acid, option C oxalic acid या फिर ऑप्शन डी टार्ट्रिक एसिड। कौन सा एसिड जो है टोमेटो में अबेंडेंस में आपको मिलता है? सिंपल सा क्वेश्चन है। देखो केमिस्ट्री के तो जो ज्यादातर क्वेश्चंस होते हैं ना वो आपके एप्लीकेशन बेस्ड होते हैं। वैसे तो सारे सब्जेक्ट्स के एप्लीकेशन बेस्ड होते हैं, कुछ एक आध फिजिक्स में या बायो में जैसे अभी हमने देखा क्वेश्चन इन डेप्थ वो पूछ लेता है, वो अगर हम नहीं भी करेंगे ना, एक आधा क्वेश्चन छोड़ भी आएंगे कोई दिक्कत नहीं है। पर ये जो, अ, एप्लीकेशन बेस्ड, मैं स्पेसिफिकली नॉन साइंस बैकग्राउंड वाले बच्चों से बात कर रहा हूँ क्योंकि उनके लिए टेक्निकल चीजों को समझना मुश्किल हो जाता है, ठीक है। लाइट वेव्स या अगर, जो फिजिक्स में जैसे हम बात करते हैं कनकेव लेंस, कन्वेक्स लेंस, जैसे कई बार थोड़े टिपिकल क्वेश्चन, डिफिकल्ट क्वेश्चन आ जाते हैं, कंसेप्चुअल क्वेश्चन आ जाते हैं, वो आंसर करना एक नॉन साइंस बैकग्राउंड बच्चे के लिए मुश्किल हो जाता है। तो वो टेंशन ना ले ज़्यादा, इस तरह के एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चंस को भी वो अगर अच्छे से कवर कर लेंगे तो उनका हिट रेशियो जो है साइंस वाले पार्ट में अच्छा आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर क्या होगा, यहाँ पर आंसर होगा आपका ऑप्शन सी ऑक्सैलिक एसिड। अगर अब आप एनसीईआरटी देखते हो तो एनसीईआरटी में ये टेबल गिवन है, मैंने एज इट इज स्क्रीनशॉट लेकर के उसका यहाँ पर लगा दिया है एनसीईआरटी का, ठीक है। तो उसमें हमें कुछ नेचुरल सोर्सेज और उनमें कौन सा एसिड मिलता है वो दिया गया है। अब हर के ऊपर एक सवाल पूछा जा सकता है, जैसे टोमेटो में पूछ लिया, ठीक है, वैसे ही विनेगर में पूछ लेगा तो विनेगर में आपका एसिटिक एसिड होता है, वैसे ही आपका ऑरेंज में पूछ लेगा सिट्रिक एसिड, टेमराइंड जो आपकी हल्दी होती है टार्ट्रिक एसिड, टोमेटो में ऑक्सैलिक, सोर मिल्क कर्ड जो होता है आपका लैक्टिक एसिड, लेमन में सिट्रिक, एंट स्टिंग में कीड़ी अगर काट लेती है तो मेथेनिक एसिड, और नेटल स्टिंग में भी आपका मेथेनोइक एसिड होता है। अब ये हर एक जो डब्बा है ये एक सवाल है, ठीक है, एक सवाल है ये। तो ये आठ सवाल हैं आपके जो डायरेक्टली आपसे पूछे जा सकते हैं और हाई प्रोबेबिलिटी सवाल होते हैं ये वाले, ठीक है। तो इनको अच्छे से आपने याद कर लेना है। Vinegar acetic acid, orange citric acid, lemon में भी सिट्रिक एसिड हो गया आपका, टेमरिंड हल्दी में टर्टरिक एसिड हो गया, टोमेटो में ऑक्सैलिक हो गया, कर्ड में लैक्टिक हो गया, एंट में मेथेनोइक और नेटल में मेथेनोइक। यहीं पर याद कर लो, ठीक है। ये नहीं होता कि बार बार बस स्ट्रेन स्ट्रेन लेते रहो कि नहीं मैं बाद में याद करूंगा, बाद बाद में कुछ नहीं होता, ठीक है। चलो लास्ट क्वेश्चन, ये भी 2021 में सेम चैप्टर में से पिछला जो क्वेश्चन है एनसीईआरटी अगर आप खोलते हो एसिड्स वाला जो चैप्टर है सेम चैप्टर में से सेम क्वेश्चन उठा दिया, तो देख रहे हो एक ही पेपर में सेम चैप्टर में से भी दो क्वेश्चन आ गए। तो which one of the following is used in soda acidic fire extinguisher, soda acidic fire extinguisher, once more application based question है। अगर आप देखने की समझने की कोशिश करो क्वेश्चन जो है वो एप्लीकेशन के आधार के ऊपर है। तो इनमें से कौन सा सोडा एसिडिक फायर एक्सटिंग्विशर में यूज होता है? Sodium chloride, sodium hydrogen carbonate, calcium hydroxide या फिर एसिटिक एसिड, ठीक है, पढ़ा हुआ है तो ही कर सकते हो। आंसर है सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, ठीक है। तो एनसीईआरटी अगर खोलते हो तो सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट जो आपका NaHCO3 है, देखो ये क्वेश्चन में ऐसा भी हो सकता था कि वो ये नाम देने की जगह इनके केमिकल नेम्स दे देता, NaHCO3 लिख देता है यहाँ पर, ठीक है, और बाकियों के भी लिख देता है, सोडियम क्लोराइड की जगह NaCl लिख देता, इस तरह से कर देता, तो फंस जाते फिर। तो थोड़ा बहुत इस चीज का आइडिया भी होना चाहिए, कई बार एग्जामिनर पेपर को मुश्किल बनाने के लिए ऐसा खेल खेल जाता है। तो NaHCO3 sodium hydrogen carbonate, इसके कुछ यूजेस गिवन है एनसीईआरटी में, वो पता होने चाहिए। सबसे पहले बेकिंग पाउडर बनाने के लिए काम आता है, ठीक है, बेकिंग पाउडर आपका बेकिंग सोडा और माइल्ड कोई एसिड जैसे टार्ट्रिक एसिड का यूज करके बनाया जाता है, ठीक है। जब आप बेकिंग पाउडर को हीट करते हो या मिक्स करते हो वाटर में तो एक केमिकल रिएक्शन होता है और उस ये केमिकल रिएक्शन होता है, ठीक है। और इस केमिकल रिएक्शन को इतना याद करने की जरूरत नहीं है। इंपॉर्टेंट क्या है कि ये जो CO2 प्रोड्यूस हो रहा है इस केमिकल रिएक्शन में, इस CO2 को यूज किया जाता है ब्रेड और केक बनाने में, ठीक है। जो ब्रेड और केक में सॉफ्ट और स्पॉन्जीनेस आती है उसमें यूज किया जाता है। तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट को एक रिएक्शन में यूज करके CO2 प्रोड्यूस किया जाता है, जिससे आपका केक और जो ब्रेड है वो सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनता है, ठीक है। उसके बाद सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट है, ये एंटासिड्स में भी इसका इस्तेमाल होता है, एक इंग्रेडिएंट होता है ये एंटासिड्स में। और क्योंकि एंटासिड जो आपका एल्कलाइन होता है, तो अगर आपके जैसे स्टमक में एसिडिटी हो जाती है, एक्सेस एसिडिटी हो जाती है, तो आप एल्कलाइंस लेते हो ताकि एसिडिटी को कम किया जा सके, तो उसमें भी सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट आपका काम आता है, ठीक है। और उसके अलावा सोडा एसिड फायर एक्सटिंग्विशर्स में इसको यूज किया जाता है, जो आपसे क्वेश्चन पूछा था। तो क्वेश्चन अब बाकी के तीन यूजेस के ऊपर भी पूछा जा सकता था, या अगर स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन वो बनाना चाहता है, आपको दे देगा कि हाँ ये चार स्टेटमेंट है, बताओ which one of the following is correct, तो उस तरह से भी आपको तैयार रहना है, ठीक है। चलिए ऑलराइट, तो पांच क्वेश्चन हमारे General Science के यहाँ पर हो गए हैं। लेक्चर सेवन था ये। ऐसे ही लेक्चर्स देखते रहेंगे, C D, C D S, C A P F, जितने पेपर्स हैं सबके science के क्वेश्चंस कर लेंगे, ठीक है। तो UPSC, EPFO, CDS, CAPF जितने भी एग्जाम्स हैं, स्टेट सर्विसेज, एसएससी, सब में ये General Science काम आएगी आपको, ठीक है। तो जितने भी आपके दोस्त हैं इन सारे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, उनके साथ भी आपने वीडियो शेयर करना है, ठीक है। कोई सजेशन है, कुछ डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पोस्ट कर सकते हैं, या फिर आप व्हाट्सएप कर सकते हैं nine zero four one two double four six eight nine के ऊपर, या फिर मेल कर सकते हैं SEEKHSHA at the rate Gmail dot com पर। बस एक लिमिटेशन होती है मोबाइल की, ये होता है कि कई बार बच्चे कॉल जो है रात को दस बजे, साढ़े नौ बजे, नौ बजे करते हैं, तो वो उस टाइम पे कॉल पिक करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो टाइम आप रखें दस से छः के बीच में आप कॉल या मैसेज करें तो ज़्यादा चांसेस हैं कि मैं उसको आंसर करूंगा, ठीक है। चलिए, तो बाकी की प्लेलिस्ट आपकी स्क्रीन के ऊपर है, मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए all the best and bye bye.